मित्रों जय माता दी आप देखने धर्मसिक्छा धर्मसिक्छा में रोज की तरह एक बार फिर से मैं आज का संपुन रासी फल लेकर यह संपुन रासी फल है गुरुवार यानि की 20 जनवरी 2022 का अगर आज के पंचांग की बात करें तो आज है विक्रम संबद 2018 मागमा अगर आज का पंचांग और फी विस्तार जानना है एक एक मुर्तो गयम जानना है तो डिस्किप्शन में आज के पंचांग का लिंक दिया हुआ है वहाँ जाकर आप आज का पंचांग विस्तार पूर्वक जान सकते हैं एक एक मुर्तो गयम जान सकते हैं आज के संपून राशिपल के वीडियो में हम जानने वाले कुल 12 राशिओ का आज का राशिपल साथी हम जानने का आज का सुब समय असुब समय दिसासूल सुब तो इसे like करें, comment box में जै मताधी जोड लिखें, मित्रों आज के 12 रासी का रासी पल आपको बताना आरहम करो, उससे पहले आए एक नेजर डाले आज के गरहों के स्थेती पर, क्योंकि गरहों कि स्थेती पह ही पूरा पूरा रासी पल निर्भर करता है, आज राहू व्रिशा चब्सक्ताइम चैम्राइम आज सुबह की 7 बच्कर 49 मिर तक ही रहेंगे उसके यंग चैन्रमां की प्रवेश हो जाएं तो राशी फेल हम आज का सिंह राशी के हिसाब से ही जानेंगे हैं तो आईए इन्वें से भी ग्रहों का मिलादलाल आज आज के रासी फल में जानते हैं बात करेंगे पहली रासी मेशासी की मेशासीम चंद्रमा आज नौवे स्थान में विराजित है जिसके फ्यसुप मेशासी वालों के लिए आज का इंद बहुत ही बढ़िया रहने वाल है आध्यात्मिक सुख मिलेगा आपको पूझा पाठ में और धर्मिक कारियों में आपका मन लगा रहेगा भगवान की किर्पा भी आप पर बनेगी सरकारी ओफिस से समंधित कारी आपके आज सफल रहने वाले है बात करेंगे व्यापार और धन की तो धन प्राप्ति के नए अपसर आपको मिल सकते हैं व्यापार में लाब भी होग और फिस में सहकर्मियों का सहयोग भी प्राप्त होगा विद्यार्थी की बात करेंगे विद्यार्थियों के लिए आजके इन उत्तम रहने वाला है मासरोसती की किर्पा पर बनी रहेगी तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिलकुल ना रखें स्वास्ति की बात करें स् स्वास बढ़ाने की कोशिस करें इससे आपके समन सुद्रेड होंगे आज की निकर सेव अपने खाद्य बदात में सामिल करेंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग पीला रंग लखी नमराज का एक रहने वाला है बात करेंगे विरिशासी की वि आज का बनाए हुआ योजना आपको आने वाई दिनों में सफलता की प्रप्ति करा सकता है बात करेंगे वियापार और धनकी तो सभी प्रकार की भौतिक सुख सुधाएं आपको मिलेंगी जैसे मकान भूमी वाहन माता के सुख में भी विर्धी होगी जो भी कारी आप अप आज किन बढ़िया रहने वाल है अपने लक्ष को साथने के लिए विशेस रन्निती बनाए इससे आपको फायदा होगा स्वास्ते की बात करें स्वास्ते के दिश्टी से आज किन आपके बढ़िया रहने वाल है लेकिन आपकी मानसिक सांती आज ओश्थिर रह सकती है किसी प्रकार की चिंता भी रह सकती है प्रेम समंध की बात करें तो प्रेम समंधों के लिए आज के इन सामाने रहने वाल है जीवन साथी से सामान जासे बना के रखें आज के दिन अगर ब्राउन राइस याने की पक्का चावल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग महरून रंग लकीन मराज का नौड रहेगा बात करेंगे मिथुन रासी की मिथुन रासीम चंदरमा आज 11 हुए स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब मिथुन रासी वालों के लिए आज के बढ़ी हार रहने वाला है आज आपको परिवार जोनों का पूरा साथ मिलेगा खास करके छोटे भाई भाई भनों से ओफिस में भी सहकरमियों का सहयोग प्राप्त होगा आज किन आपके लियात्रा के योग बन रहे है और यात्रा आपकी सुब रहने वाली है पिता का भरपूर सहयोपी आपको इन मिल सकता है बात करेंगे व्यापार और धनकी तो मिथुन रासी के जुआ तक बहुत इक सुक्षिधाओं की चीज़ें बेशते हैं जैसे एलक्ट्रोंग्स का कोई भी सामान, वायल फोन, फ्रीज का प्रित्यादी उनके लिए आज किन बढ़िया रहने वाल है उनके व्यापार में विर्धी भी होगी कहीं अगर आपके पैसे बकाया है तो वहाँ से पैसे जोड मांगें, वहाँ से पैसे आपको मिल सकते ऐंज बात किरेंगे विद्यार्थी की विद्यार्थियों के लिए आज किन बढ़िया रहने वाल है आप मेinement करें, उसका पूरा फल आपको जोड मिलेगा स्वास्त की बात कें तो स्वास्त की द्रिष्टी से आज के न आपके लिए बढ़िया रहने वाला है सुबह सुबह अंकुरित अनाज खाएं इससे आपका पेट साप रहेगा और आप स्वास्त भी रहेंगे प्रेम समंद की बात करें, प्रेम समंदों के लिए आज के इन बढ़िया रहने वाला है, जीवन साथी के साथ कुछ खाली समय वैतीत करें, समंद इस से आपके ज़्यादा और भी मधूर रहेंगे आज के लिए बादाम खाएंगे, तब के लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज का सुबरंग, गुलाबी रंग, लveer लकी नंबराज का 5 रहने वाला हैं बात करेंगे करकरासी की करकरासी मिचंद्रमा 12 हुए स्थान में विराजित है जिसके फ्लसुप करकरासी वालों के लिए आज के दिन उत्तम रहने वाला है तरह तरह के स्वाधिष्ट भोजन और मिठाईयां खाने के योग बन रहे है पडिवार में तरह इस्तेदारों में आपसी सामंजस से बना रहेगा बात करेंगे व्यापार और धनकी तो आपके बज़त में विर्दी होगी व्यापार में लाव होगा बैंक बैलेंस और बज़त आपके आज बरती भी नजग आ रही है आज आपके लिए वस्तर आभूसन और रत्न खहिदने के योग भी बन रहे है विद्यार्थी की बात के विद्यार्थियों के लिए आज के इन मध्यम रहेगा लक्ष को प्राप्त करने के लिए आपको ज़्यादा महद भी करना पर सकता है स्वास्ति की बात करें स्वास्ति के द्रिष्टी से आज के आपको ठीक ठाक रहने वाला है किसी परकार की चिंता आपको रह सकती है साथी और इंद्रा का सामना भी करना पड़ सकता है आपको तो अपने स्वास्ति का ध्यान जोर रखें प्रेम समंध की बात का है प्रेम समंधों के लिए आज करिन मध्यम रहने वाला है जीवन साथी से आज दिन बार में कुछ अन्बन होने की सम्भावना बन रही है तो आपसी सामजा से बना के रखे आज करिन अगर औरेंज जीएने की संत्रा खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग पीलारंग लकी नमराज का आठ रहेगा बात करेंगे सिंगरासी की सिंगरासी मचंद्रमा पर्थमस्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप सिंगरासी वालों के लिए आज करिन सकारत्मक रहने वाला है आज करिन आप अपने प्राक्रम के बलपर और मेहनत के बलपर अपनी आये में बरोधरी कर पाएंगे यात्रा के भी योग आपके लिए बनन है और यात्रा आपके सुभ रहने वाली है व्यापार के लिए जीवन जीने के लिए आपको आज ने संहिओ की भी मिल सकते हैं बात करेंगे व्यापार और धनकी तो व्यापारियों के लिए आज के इन बढ़ियार आने वाल है आपके लिए आज अच्छे सयोग बन रहे है आज के इन कुछ नया कारी आरम करेंगे तो उसमें आपको सफलता भी मिलेगी लेकिन नया कारी आरम करने से पहले वीडियो के अं प्रेम समंध के लिए आज के उत्तम रहने वाल है नए समंधों की सुरुआत भी हो सकती है आज के लिए आज का सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब्रन लाइट येलो कलर लगी नम्मराज का रहने वाल है दो बात करेंगे कन्यारासी की कन्यारासीम जंद्रमा दूसरे स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप कन्यारासी वालों के लिए आज के इन थोड़ा खर्चीला रह सकता है धार्मिक कारियों पर और मांगली कारियों पर खर्चे हो सकते है आपके आपको आज कुछ अच्छे स खर्च हो सकते हैं जिसका पूरा प्रभाव आपके व्यापार पर पढ़ेगा। विद्यार्थी की बात के विद्यार्थियों के लिए आज किन बढ़िया रहने वाले मा सरोस्ति का अस्मर्ण करें मेहनत करें। सफलता की प्राप्ति आपको होगी। स्वास्ति की बात के तो दामपत्य जीवन के खुशियां बर सकती हैं विवाहा के लिए प्रस्ताव भी आ सकते हैं नए समद्धों की सुरुआत भी संभव आज केंगे नीमबू अपने खाद बदात्य में सामिल करें गेँगा तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग ओरेंज करर लकी नम्मराज का चार रहेगा बात करेंगे तुलारासिगी तुलारासिम चंद्रमा आज तीसरे स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब आज का दिन आपके लिए काफी बढ़िया रहने वाला है आज आपके कई परकार के इच्छाओं की पूर्ती हो सकती है अपने से बड़े मतापिता या बड़े भाई बाहनों के किरपा भी प्राप्त होगी मान सम्मान मिलेगा परतिष्ठा में विर्धी होगी आफिस में सगे समंधियों में मित्रों में आपका मान समान बढ़ेगा आज करें दिन आपके लिए कुल मिला कर सुब रहने वाला है बात करेंगे व्यापार और धनकी तो तुलारासी के जातकों के लिए आज अचानक से धनलाब के योग बन रहे है मकान और घर बनने की योग भी बन रहे है व्यापारियों के लिए आज करें आपके लिए लाबदायक रहने वाला है आपके लिए आज अच्छे संयोग बन रहे है अगर आज करें कुछ नयाकारी आरम करेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी लेकिन नयाकारी आरम करने से पहले वीडियो के अंत में जो जालले आज का सूप समय किया है सूप समय में ही नयाकारी आरम करें ताकि आपको सफलता की परप्ति निश्चित दोर बरो विद्यार्थी की बात केद विद्यार्थियों के लिए आज के इन सामाने रहने वाले विद्यार्थी अपने बढ़ाई में महनत करें सफलता इसी से प्राप्त होगी स्वास्त की बात केद स्वास्त के दृष्टी से आज के आपके लिए बढ़िया रहने वाले आज आपका मन और सरीर दोनों स्वास्त रहेगा तो अपने स्वास्ति का ध्यान जोरू रखें प्रेम समंद की बात के प्रेम समंदों के लिए आज के इंग बढ़िया रहने वाले रिस्तों में नई शुरुवात भी हो सकती है आज के दूद्ध या दूद्ध से बनीवी ची को बनाने वाला दिन है जितने भी आपके रुके हुए फसे हुए कारी हैं उन सब को खत्म करने की कोशिस करें आज उनको खत्म करने में आपको सफलता की प्राप्ती होगी मान समान में मिलेगा पिता का सहयोग भी प्राप्त होगा आपकी कुंडली से आपके संतान को सफलत की प्राप्ति होगी और उनके काड़ी भी बनेंगे साथ ही अपने गुस्चे पर नियंतन रखें परोशियों से मितलों से सगे समन्धियों से समन्ध मधूर बनाने की कोशिश करें उनसे लड़ाई जहगरे के योग बन रहें तो उत्तम यही रहेगा कि आप अपने आप पर किसी से लराई जगरत तो बिल्कुल भी ना करें व्यापार औधन की बात करें व्यापार में आज आपको हानी हो सकती है वेर्थ के और फिजूर खर्चों से आपको बचना चाहिए विद्यार्थी की बात के विद्यार्थियों के लिए आज किन खर्चिला रह सकता है आपको तो अपने खर्चों पर नियंतर रखना ही चाहिए स्वास्ति की बात के स्वास्ति के दिश्टी से आज किन आपके लिए मध्यम रहने वाला है आज करेंगे आपको किसी प्रकार की मांसिक परिशानी रह सकती है किसी प्रकार की चिंता रह सकती है तो अपने स्वास्ति का ध्यान जोड़ रखें प्रेम समंद की बात के प्रेम समंदों के लिए आज किन सामाननी से कमराने वाल है जीवन साथी से वाद विवाद हो सकते हैं आपके तो आपको आज आपसी सामन्जस से बना के रखना होगा आज के दिनकर ब्राउन राइस यानी की पक्का चावल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग भगवारंग लकी नमराज का तीन रहेगा बात करेंगे धनु आसी की धनु आसीम चंदर्मा पांचमें अस्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप धनु आसी के जातकों के लिए आज का दिन अध्यात्मिक द्रिष्टी से बहुत ही बढ़िया रहने वाला है भगवान की पूजा पाठ में आपको सबलता मिलेगी भगवान का आसीरवाद भी आपको प्राप्त होगा अपने से बड़े और गुर्जोनों का आसीरवाद आपको प्राप्त होगा तीर थी आत्रा के योग बन सकते हैं अच्छे समाचार की प्राप्ती भी होगी अगर कहीं आप महमान बन कर जाते हैं तो आपका स्वागत बहुत अच्छे तरीके से किया जाएगा महमान नवाजी का पूरा अननदाब उठा पाएंगे मित्रों दथल बड़े भाई बहनों के सहयोग से केरियर में सफलता मिल सकती है माता के स्वास्थिक आपको आज ध्यान रखना चाहिए बात करेंगे व्यापार और धनकी भागी में विर्दी होगी आपकी आई के सुरूत बढ़ेंगे व्यापार में लाभ होगा बड़े भाईबानों का सहीयोग भी प्राप्त होगा विद्यार्थी की बात केट विद्यार्थियों के लिए आज के इन उत्तम रहने वाला है सफलता की प्राप्ती होगी जो विद्यार्थी प्रत्योगता परिक्षा के त्यारी कर रहे है उन्हें भी सफलता आज मिल सकती है स्वास्त की बात के तो स्वास्त की दृष्टी से आज के आपके लिए सामान्य रहने वाला है फिर भी मोस्मी बिबारियों से सचेत रहे है ठंडी चीये खाने से बिल्कुल बचे प्रेम समंद की बात के प्रेम समंदों के लिए आज के इन सामान्य रहने वाला है जीवन साथी से अच्छे समंद बना के रखने का प्रयास करें उनको समय दे बात करेंगे आज के सुब खाद की तो आज अगर बादाम अपने खाद बदाते में सामिल करेंगे आप तो आपके रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग पी लारें लकी नम्मर आज का चार रहेगा बात करेंगे मकर रासी की मकर रासिम चंदर्माद छठे स्थान में विराजित है जिसके प्रसुप मकर रासिवालों को आज संतान के तरब से थोड़ी चिंता रह सकती है अपने संतान का ध्यान रखें आपके अधिनस्त करमचारी और नोकुनों का सहयोग आज आपको भरपूर मिलने वाला है हिंबत और प्राक्रम आपका बना हुआ रहेगा बात करेंगे व्यापार और धन की तो आज का तिन आपके लिए काफी उनति दायक रहने वाला है आपकी उनति हो सकती है आई के नई सरुत बनेंगे व्यापार में भी लाब होगा पैत्रिक संपत्ति का लाब आपको मिल सकता है डूबा हुआ फासा हुआ कोई धन भी प्राप्त हो सकता है छोटे भाई भानों का सहयोग और लाब आपको आज मिलेगा बात करेंगे विद्यार्थी की विद्यार्थियों के लिए आज किन मध्यम रहने वाल है विद्यार्थियों की एकागरता में कमी आ सकती है केरियर में संगर्ष की योग बन रहे लेकिन संगर्ष के पश्चात सफलता मिलने की योग भी बन रहे स्वास्ति की बात करेंगे तो स्वास्ति आपका अच्छा रहने वाल है फिर भी अपने स्वास्ति का ध्यान रखें ठंडी जीए खाने से बिल्कुल बचें प्रेम समंद की बात करें प्रेम समंदों के लिए आज के इन सामाने रहने वाला है आज के लिए चुकंदर अपने खादे बतात में सामिल करेंगे अब तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग गुलावी रंग लकी नमर छे रहेगा बात करेंगे अब कुमरासी की कुमरासीन चंद्रमा सात्वे अस्थान में विराजी थे जिसके ब्लसुक कुमरासी के जातकों के लिए आज का दिन परसन्नता से भरा हुआ रहेगा आज दिन भर में कुछ अच्छे समाचार की प्राप्ती भी हो सकती है पडिवार जनों और सगे समंधियों में आपस में प्रेम और सद्भाव बना रहेगा आफिस में सहकर्मियों का सहयोग भी प्राप्त होगा सरकारी कारियों से भी आपको लाब मिलेगा आज किसी प्री एजन्स से आपकी मुलाकात संभव है बात करंगे व्यापार और धनकी तो आज पार्टनर्शिप के माध्यम से व्यापार में लाब हो सकता है सोसलाल के पक्ष से भी कुछ धन की पाक्ती हो सकती है भूमी, पोपटी और मकान के सुक में विर्धी हो सकती है आपके व्यक्तिकत सुक में विर्धी होगी आपकी आये में बढ़ोतरी होगी और बचत भी आपके आज बरती भी नजर आ रही है बात करेंगे विद्यार्थी की विद्यार्थियों के लिए आज के लिए उत्तम रहने वाला है मेनत करें उसका फ़ल आपको जरूरू मिलेगा स्वास्ति की बात के तो स्वास्ति आपका अच्छा रहने वाला है फिर भी मौसमी विवानियों से सचेत रहे प्रेम समंध की बात के तो प्रेम समंधों में आज दाम पत्ते जीवन की खुशियां बर सकती है जीवन साथ ही के सही होग से आपके काम भी बन सकते हैं प्रेम समंधों के लिए आज के बहुत ही अच्छा रहने वाला है आज के नकर जो या जो से बनी वी चीए खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग फिरो जी रंग लगी नम्मर तीन रहेगा बात करेंगे मीन नासी की मीन नासीम चंद्रमा आज आठ्वे स्थान में विराजी थे जिसके फ्रसुब मीन नासी के जातकों के व्यक्तिति में आज निखार आ सकता है आज मिस्वास में बढ़ोतरी हो सकती है आज किन अपने व्यक्तिति पर विशेश तोर पर ध्यान दे आज किन अपने गुस्टे पर भी नियंतन रखें तो आपको थोड़ा समल कर रहना होगा आज किन जब भी घर से बाहर निकले तो वीडियो के अंत में बताएगे सुब खादी को खाकर ही निकले ताकि घर से बाहर आपको किसी प्रकार के दुरगटना या लराई जहगरे का सामना ना करना पड़े व्यापार उधन की बात के तो आई की दृष्टी से आज किन आपके लिए सामानने रहने वाला है विद्यार्थी की बात के तो विद्यार्थियों के लिए आज किन सामानने से थोड़ा कम रहेगा विद्यार्थी अपने मन को भटकने से बचाए आज आपका मन्य पेक छाक्रित जाता चंचल रह सकता है स्वास्त की बात के तो स्वास्त समंधी कुछ परेशा नहीं आ सकती है मानसिक तरह रह सकता है किसी प्रकार के चिंता रह सकती है आज के दिन के प्रियम समन्ध की बात कर जीवन साती से समध्यस से बना के रखना होगे आपको जीवन साती से मनमोटरॉग संभावन भी बन रहीया नानी याजका आका आजके नहीं कर दही खाएंगे, तह आपके लिए सुब रहेगा, आपके लिए आजका सुबारंग, पिला रंग लगी नंबर आजका रहने वाला है, दो तो हमेक्ने तो यह था, चके 12 रासिका रासिफल अब जालता है, आजका सुब समय आज का सुब समय निकी गुलि काल रहने वाला है सुबह के नव बज के तरेपन मेर्स लेकर ग्या बच के बारा मेर तक इस समय में कोई भी नया काड़ी आरम करेंगे तो इसमें आपको सफलताः लगेगी, आज का सुब्षुमे आनि के राहु काल रहने वाला दिन के एक बच का 51 मर्स देकर तीन बच का 11 मेर तक इस समय को भी नया कारी करने से बिल्कुल बचें इसमें आपको और सफलता हाथ लग सकती है तो में तो यहां पर में आपको आज का संपून और विश्दित रासी पर बता है कल के संपून रासी पल के लिए जुरूरे धर्मसिक्चा के साथ और देखते लिए धर्मसिक्चा जै माता देख